लगाता चतुर्त दिनरेवी जारी रोची पूरी एमार मठर उच्छे दकार्ज्यौ। मठा महन्त र्याज़कुपाल रामानुज्व दास कोणो सी हालोत्रे मठा चाड़ी बाकु नारास्ति भाविडे तांकु मनाय बाकु चेस्ट्रा करीची प्रसासन। या भीतरे नीचो आडू प्रेश्मिट करी ख्योबर प्रकास करीबास जस्टिस बीपी दास कमिशन करीपोट कुने इमध्य प्रस्न उठाए छनते। मीशन 25 मिटर लगातर चत्थूर्त दिनरेवी जारी रोई छी पूरी एमार मठर उच्छे दकर्चो आजी एमार मठ संगलंग न बणिया पटिरे थिबा दोकान गुडिको भांगी छी प्रस्यासन। पणिया पटिरे बार रू पंदर सुना दोकान रोई थिला। ताकुडिकाई छकरू दोलो मंडब साइज्याई रास्तकु सील करा जाई छी। सुरक्षा पाई प्राई तीरीस प्लाटून फोर्स मूतर न हुई छन्ती। उच्छे दो कामरे आठवटी ड्रिल मेसीन ओ ब्रेकोर मेसीन नियोजितो हुई छी। से पड़े आजी सकालू एमार मठ महन्त राजगोपाल रामानु जो दांस कस पूरी उपजिलापाल आलोचना करी थिलेवी मठ छाडी नाहंती महन्त। असुस्थता कारण दर्साई से मठ छाडी बाकु मना करीची बाकुआ जाउची। से पड़े मठ मंदिर वो मुख्य घर नभांगी बाकु प्रसाशनी कस तरोरे निस्पती नियाजाई थिवा जनापडी छी। मठर मुख्य घर जारीपडे पाचरी बुलाई पकी चा करीबाकु फ्रेस जोजोना करीची प्रसाशन। P.W.D. सूपरीटेंडेंड येवं एनेच जीप इंजिनियर मठ जारीपा खरे मापो जुप करीछन्ती। जब ब्रेस्मिट करी मठव भंगा नंे ख्योबअ प्रकास करीबास हो जचिस वफीदास कमिसन्का रेपोर्ट ओपरे प्रसान। याँ वीत्ट्रे सामनाक। आशी छोन दी जागत गुर संक्राचर जया। मठो कहा अधिनरे न थिला तेलू एफड़े दिस्पति नेई मठो बुडिक भांगी बादरा उभय मठोव मंदिर अस्तित्व नस्ट हैुँछी। कमीशन केउँ आधार अरे रिपोर्ट प्रस्तुत करी छन्ति ताह जणा नाही। जगन्नाथ संस्कृति सो जडित थिवा मठर उच्छे दने कमीशन तांगठरू कोनुसी मतामत नहिनांदी बोली कोही छन्ति जगत गुरू। एंडाव्मेंट एक्ट को क्रियान्वित करने वाली सरकार मौन रही और कमीशनर मूक दर्सक होते रहे गुप्त निती से कभी प्रकट निती से उन अराजक तत्रूं के साथ सहभागिता का निर्वाह करते रहे। अंग्रेजों के शासनकाल में भी या मठ स्वतंत्र स्टेट के रूप में ख्यापित किया गया था। एमार मठ परे एवे पाली बड़ो आखडा मठर। एठारेथिबा दोकानी मानुकु दोकान गुडिकु खाली करीबाकु नोटीस करीची प्रसासन। एठारेथिबा फायर स्टेशन एबंग पोली स्टेशन को अन्यत्र स्थानांत्र करा जैची। पुरीरू क्यामरा पर्शन निरंजन चंद्रशेखर सुकान्त का सचित्तरंजन मान्ती दूतिकु खुष्ण पईएबं कीशन बाराइंक रिपोर्ट न्यूस सेबेन।